अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है catalytic system for emission control from motor vehicles. के एक ऐसा Catalytic System जो कि मोटर व्हीकल से निकलने वाले इमिशंस को कंट्रोल करता हो। सबसे पहले हमने इसके अंदर पढ़ने हैं catalytic converters. Catalytic converters three way catalyst होते हैं, ठीक है। अब इनकी जो स्ट्रेटजी है, इनकी स्ट्रेटजी है कि जो व्हीकल से जो एमिशंस हैं, ठीक है, उनको रिड्यूस किया जाए by catalytic conversion of the exhaust gases. ये कन्वर्टर्स होते हैं जिनके पास एक लेयर होती है प्रीशियस मेटल्स की, जैसे कि प्लाटिनम, ठीक है, और उसको कोट किया जाता है एलुमिना के सबस्ट्रेट से, जो कि एक्ट करता है एक थ्री वे कैटलिस्ट, और उसने तीन तरह की कन्वर्जन्स करानी होती हैं। पहली कन्वर्जन है नाइट्रोजन ऑक्साइड को नाइट्रोजन के अंदर कन्वर्ट करना, दूसरी कन्वर्जन है कार्बन मोनोऑक्साइड को कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट करना, और तीसरी है हाइड्रोकार्बन्स को कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर के अंदर कन्वर्ट करवा देना। अब इनकी कन्वर्जन एफिशिएंसी जो है वो नियरली 90% है, ठीक है, जो कि पॉसिबल है ऑल थ्री गैसेस के लिए। लेकिन अगर हम एयर टू फ्यूल रेशो देखें, वो स्ट्रिक्ट रखी जाती है हमारे पास, ठीक है, वो रखी जाती है 4.72.1 और उनकी रेशो उनके साथ होती है 1 के साथ। अब ये क्या करती है, मेंटेन करती है करेक्ट रेशो। और उसके अलावा दूसरा इसके अंदर होता है O two sensor, oxygen sensor होता है जो कि प्रोवाइड करता है exhaust flow with a feedback control signal to the fuel metering device. एक मीटरिंग डिवाइस लगाई जाती है फ्यूल के ऊपर, ठीक है, उसे पता चलता है कि हमारा जो फ्यूल है वो कितना यूज़ हो चुका है। उसके बाद डीजल, जो अनबर्न्ड हाइड्रोकार्बन है और कार्बन मोनोऑक्साइड है, उनको कहा जाता है कि वो बेटर है डीजल पावर्ड कार से, जो कि इमिट करती हैं नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स को, ठीक है, और ये ज़्यादा वर्स हैं उन गैस कार से जो कि एफिशिएंट कैटालिटिक कन्वर्टर्स तो हैं उनके पास, लेकिन वो इंक्रीज़ कर देते हैं पार्टिकल एमिशन से, ठीक है। उसके बाद बायोडीजल आ जाते हैं। बायोडीजल के अंदर बायोफ्यूल्स उनके, उनका फोकस ऑफ अटेंशन है, ठीक है। ये क्या करते हैं, रिड्यूस करते हैं ग्रीन हाउस गैस की एमिशन को और noxious urban emissions from transport. Third जो हमारे पास एनर्जी का सोर्स है वो है hydrogen and electricity. Hydrogen power और इलेक्ट्रिकल व्हीकल जो हैं वो क्लीनर होते हैं रोड के ऊपर, क्योंकि हाइड्रोजन प्रोड्यूस करती है वाटर, और इलेक्ट्रिक कार्स जो कि उनकी अभी तक इतनी ज़्यादा एमिशन नहीं है, पोल्यूशन का रेट देखा जाए तो, ठीक है। पोल्यूशन ऑडिट उसके पास इंक्लूड करना चाहिए ऐसी इमिशंस जो कि जनरेट करवाएं हाइड्रोजन की और या फिर इलेक्ट्रिसिटी की। उसके बाद बात करते हैं organo metallic compounds in environment. Organometallic compounds environment के अंदर एक तो इनके अंदर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होंगे, दूसरे साथ में मेटल्स होंगे। सरप्राइजिंगली क्या होता है, लार्ज नंबर जो होते हैं ऑर्गेनिक ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स के, वो इन्वायरमेंट के अंदर एग्जिस्ट करते हैं। अब इन्वायरमेंट के अंदर क्या क्या चीज़ आ जाती है, इन्वायरमेंट हमारे इन्वायरमेंट के अंदर आता है inland water, potable water supplies, oceans आ जाते हैं, sedimentary matter, vegetation, animal life और इनलैंड वाटरवेज और ओशन पोल्यूटेंट्स, ठीक है, रिवर वाटर, कोस्टल वाटर, ये सारी चीज़ें हमारे जो इन्वायरमेंट के अंदर आ जाती हैं। अब रिवर और कोस्ट के अंदर कंसंट्रेशन देखी जाए तो वो हायर है देन दी ओपन सी, क्योंकि उसके अंदर क्या होता है, डाइल्यूटिंग इफेक्ट होता है ओपन सी के अंदर। अब समुंदर है, उसके अंदर ज़्यादा पानी है तो वो क्या करेगा, जो ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स है उनको डाइल्यूट कर देगा। जितना ज़्यादा पानी उनके अंदर शामिल होना शुरू हो जाएगा, उनकी जो कंसंट्रेशन है कंसंट्रेशन से डाइल्यूट की तरफ मूव करेगी। उसके बाद देखते हैं हमारे पास जो ऑर्गेनोमेटेलिक पोल्यूटेंट्स हैं वो पार्शली एब्जॉर्ब हो जाते हैं सेडिमेंट्स के अंदर। सेडिमेंट्स कहते हैं बॉटम्स को, और बॉटम्स जहाँ के अंदर लेयरिंग का प्रोसेस होता है। फिर उसके बाद एंटर हो जाते हैं वहाँ से टिश्यूज़ के अंदर। जब वो बॉटम में ओशन के जो बॉटम वाली लेयर्स होती हैं वहाँ पे कोई भी सी क्रिएचर जाएगी, फिश जाएगी या फिर दूसरे वाटर प्लांट्स जो वहाँ पे ग्रो कर रहे हैं, एल्जी हो गया, फाइटोप्लांकटन हो गया, वो सारे उनको एब्जॉर्ब कर लेंगे और वो उनके टिश्यूज़ का पार्ट बन जाएगी। कुछ वोलाटाइल ऑर्गेनिक ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स जो हैं वो प्लांट मटेरियल के अंदर भी होते हैं, क्रॉप के अंदर भी होते हैं, बायोलॉजिकल मटेरियल जैसे कि fish, animals and human tissues के अंदर भी होते हैं और बॉडी फ्लूइड्स के अंदर भी होते हैं। ये वो वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं जो कि ईजिली रिजॉल्व हो जाते हैं और जल्दी से हवा के अंदर शामिल हो जाते हैं। उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स तो ये किस तरह से होती है।
ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड जो हैं वो वाइडली प्रेजेंट होते हैं हमारे इन्वायरमेंट के अंदर, जैसे पहले मैंने आपको बताया कि एयर के अंदर भी होते हैं, वाटर के अंदर भी होते हैं, उसके अलावा जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनकी बॉडी के अंदर भी उनका पार्ट बन जाते हैं। उसके अलावा इनके अंदर जो कंपाउंड्स होते हैं मरकरी के, लेड के, टिन के, आर्सेनिक के, क्योंकि ये मेटल्स हैं, ठीक है, और कुछ हद तक इनके अंदर जर्मेनियम के प्रोडक्ट्स भी होते हैं, एंटीमनी के, कॉपर, सिलिकॉन, सिलीनियम, मैंगनीज और निकल। डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो इनकी थ्रू आउट द इन्वायरमेंट होगी, एयर में, वाटर में, फूड में, और इनकी टॉक्सिकोलॉजिकल इम्प्लीकेशंस हैं, पॉइजनस हैं ये। अगर हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ह्यूमंस हेल्थ को अफेक्ट करते हैं, एनिमल्स की हेल्थ को, बर्ड्स की, इंसेक्ट्स की, फिशेस की, इन सभी की हेल्थ को अफेक्ट करते हैं, ठीक है। और ये कंटेमिनेशन की वजह से होता है जो कि इन ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स कॉज करते हैं। और ये सारे जो कंपोनेंट्स हैं ये फूड चेन का एक पार्ट है, मतलब ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स पूरी की पूरी फूड चेन को डिस्टर्ब करते हैं। अब इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या है? कॉन्सिक्वेंसेस ये है कि ये टॉक्सिकोलॉजिकल है, पॉइजनस हैं और इन्वॉल्व होते हैं पूरे इन्वायरमेंट के अंदर। हमारे जो फ्यूचर और प्रेजेंट लॉस हो रहा है इन कंपाउंड्स की वजह से, जैसे कि बायोटेक्नोलॉजीज़ के अंदर या फिर हमारी इंडस्ट्रीज़ के अंदर जो बायो रेमिडिएशन का प्रोसेस हम करवाते हैं। बायो रेमिडिएशन कहते हैं कि बायोलॉजिकल ऑर्गेनिजम्स को यूज़ करते हुए पोल्यूशन को कम कर देना, ठीक है। टॉक्सिक मेटल की जो रिलीज़ हो रहा है, उसके अलावा रिकवरी करवाते हैं प्रीशियस मेटल्स की। बायो रेमिडिएशन की टेक्निक्स के अंदर ये सारा कुछ होता है। कंट्रोल करता है बायो एक्टिव और इसेंशियल मेटल्स को, जो कि एग्रीकल्चर के लिए, हॉर्टिकल्चर के लिए, बायो माइनिंग के लिए और बायो सेपरेशन के लिए ज़रूरी है। उसके बाद बात करते हैं ऑर्गेनिक लेड की। ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स एंटर होते हैं इन्वायरमेंट के अंदर तीन मेन रूट्स के ज़रिए। जो पहला उनका मेन पाथ है वो रिप्रेजेंट करता है वो ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स जो कि प्रोड्यूस होते हैं प्रोड्यूस होते हैं जी लेड और मरकरी से। लेड एंटर होता है chiefly as alkyl lead compounds और इनको यूज़ किया जाता है गैसोलीन के अंदर, जो कि एयर के अंदर एंटर हो जाती है वाया गैसोलीन स्पिलेजेस। जब गैसोलीन का स्पिलेज हो जाता है, कहीं पे गिर जाती है गैसोलीन, उसके अलावा कंटेमिनेट कर देती है वाटर को, और कंसिक्वेंटली जब वो वाटर रेन के ज़रिए रिवर्स के अंदर जाएगा और रिवर की सेडिमेंट्स के अंदर डिपॉजिट होना शुरू हो जाएगा। अब वो सेडिमेंट्स के अंदर लेयरिंग होना शुरू हो जाएगी। उसके बाद वहाँ पे जो एनिमल्स होंगे, सी क्रिएचर्स हैं, जैसे कि फ़िश है, एल्जी है, प्लांट्स हैं, उनकी बॉडी का पार्ट बन जाएगी क्योंकि वो उसको कंज्यूम करेंगे, ठीक है, और अफेक्ट करेगी क्रॉप्स को और एनिमल्स को इस फील्ड के अंदर। ऑर्गेनिक मरकरी हमारे पास नेक्स्ट जो सेकंड सोर्स है, सेकंड रूट है ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स का। इसके अंदर क्या होता है, इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस जैसे कि इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स या फिर सीवेज, वो क्या करते हैं, एंटर होते हैं इन्वायरमेंट के अंदर। और ये सारा कुछ हो रहा है एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़ की वजह से, ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से। फिर उसके बाद सब्सिक्वेंटली जो नेचर के अंदर कन्वर्जन होती है ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स की। फिर उसके बाद क्लासिक केसेस देखे जाएं तो organic, inorganic mercury, inorganic arsenic compounds जो कि इन्वायरमेंट के अंदर होते हैं या फिर एनिमल के टिश्यूज़ के अंदर चले जाते हैं, उनकी कन्वर्जन होती है bacteria से, ठीक है, वो उनको कन्वर्ट कर देते हैं मिथाइल मरकरी के अंदर और मिथाइल आर्सेनिक कंपाउंड्स। अब सोर्सेज देखा जाए तो इनके सोर्सेज क्या हैं इनऑर्गेनिक। सबसे पहले इनका चीफ सोर्स है ऑर्गेनो मरकरी कंटेमिनेशन का इनऑर्गेनिक मरकरी। चीफ सोर्स जो देखा जाए ऑर्गेनो मरकरी कंटेमिनेशन का वो इनऑर्गेनिक मरकरी है। एंटर करती है रिवर्स के अंदर एज ए एफ्लुएंट, ठीक है, और ये एफ्लुएंट डिस्चार्ज होता है इंडस्ट्री से, जैसे कि क्लोरल, क्लोरल्कली वर्क्स और इंडस्ट्रीज़ जिसके अंदर अल्कलीज जो हैं, बेसिस जो हैं वो लार्ज क्वांटिटीज़ के अंदर यूज़ होती हैं। अल्कली की एग्जांपल जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड वगैरह जहाँ पे बन रही है उन इंडस्ट्रीज़ के अंदर से मरकरी जो है ये रिलीज़ होगी, इनऑर्गेनिक मरकरी। और उसके अलावा लार्ज क्वांटिटीज़ में जैसे पेपर मेकिंग, इन सब के अंदर भी मरकरी यूज़ होता है। इसी तरह से जब टिन एंटर होता है इन्वायरमेंट के अंदर, वो भी एफ्लुएंट्स के ज़रिए होता है या फिर माइनिंग के ज़रिए, जब कानकुनी का जो प्रोसेस होता है वो। पहला तो हमने एनालिसिस करना है, दूसरा हमने आइडेंटिफाई करना है न्यू कंपाउंड्स को, फिर उसके बाद हमने मॉनिटरिंग करनी है, चेक एंड बैलेंस रखना है इनकी कंसंट्रेशन को इस तरह के कंपाउंड्स की, ठीक है, ताकि हम जो है कोशिशें कर सकें और हाइपोथेसिस बना सकें और इनसे जो है अपने इन्वायरमेंट को सेव कर सकें। अब देखते हैं इफ़ेक्ट्स ऑफ Air Pollution के, Air Pollution के इफ़ेक्ट्स क्या क्या हैं। Air Pollution जो है वो ऑर्गेनिजम्स को अफेक्ट कर रही है, जिसके अंदर एनिमल्स आ जाते हैं, बर्ड्स आ जाते हैं, इंसेक्ट्स आ जाते हैं, ह्यूमंस आ जाते हैं, प्लांट्स को भी अफेक्ट करती है, बिल्डिंग्स को भी अफेक्ट करती है, ठीक है जी। इसके अलावा वेजिटेशन को, क्रॉप्स को, एक्वेटिक एंड टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम को, और ओवरऑल कह दिया जाए तो हमारे पूरे क्लाइमेट को Air Pollution जो है वो अफेक्ट करती है। जैसे पोल्यूशन ज़्यादा हो नाइट्रिक एसिड वगैरह या सल्फ्यूरिक एसिड ज़्यादा बने तो उसकी वजह से एसिड रेन वो भी आ सकती है। इस तरह के और भी चेंजेस, क्लाउड फॉर्मेशन, ये सारे चेंजेस भी आते हैं। तो इस तरह कहते हैं कि क्लाइमेट का, क्लाइमेट के ऊपर भी Air Pollution का बहुत बड़ा इफेक्ट है। हेल्थ इफेक्ट सबसे पहले इसके देखते हैं। सबसे ज़्यादा जो Air Pollution के इफ़ेक्ट होते हैं वो ओल्ड पीपल के अंदर ऑब्जर्व किए जाते हैं और वेरी यंग जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं उनके अंदर। बहुत से जो ओल्डर पीपल होते हैं वो पहले किसी ना किसी बीमारी का शिकार होते हैं, जैसे कि हार्ट और लंग डिसीज़ उनको होती है पहले से। उसके अलावा जब उनकी वीकेंड कंडीशन होती है, उनका इम्यून सिस्टम जो है वो वीक हुआ हुआ होता है, तो कोई भी बीमारी जो है जो Air Pollution की वजह से कॉज होती है वो उसका ज़्यादा शिकार बनते हैं, उनके ससेप्टेबल होते हैं। उनके बाद उनके जो लंग्स हैं जो कि सेंसिटिव लंग्स हैं, या फिर न्यू बोर्न्स जो हैं, बहुत छोटे बच्चे जो अभी इन्फेंट्स हैं, वो भी ससेप्टेबल होते हैं इस हार्म का, क्योंकि अगर एयर पोल्यूट होगी तो उनके जो लंग्स लंग्स हैं वो अफेक्ट होंगे। अब इस यही नहीं कहा जा सकता कि बहुत ज़्यादा जो ओल्डर पीपल हैं वही अफेक्ट होते हैं, वेरी यंग वो भी हो सकते हैं जो कि सफ़र करते हैं। हेल्दी पीपल जो ऑल एजेस के हैं वो भी एडवर्सली अफेक्ट होते हैं अगर हाई लेवल के एयर पोल्यूटेंट्स होंगे तो। मेजर हेल्थ इफ़ेक्ट्स देखा जाए तो उसके अंदर एक्यूट, क्रोनिक और टेम्परेरी सारे ही होते हैं, ठीक है। उसके अलावा ज़्यादातर जो एविडेंस हमें मिलता है लंग कैंसर का वो मिलता है Air Pollution की वजह से। लंग कैंसर बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ है। इसके अलावा अगर इसका एक्चुअल कॉज या फिर इफ़ेक्ट देखें, रिलेशनशिप देखें, तो वो अभी अननोन है। टिपिकल इफ़ेक्ट्स देखें सल्फर डाइऑक्साइड के, ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन के और ओजोन के, उनके अंदर आई और थ्रोट इरिटेशन आ जाता है, कफिंग और चेस्ट पेन आ जाती है। नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो कि काज करती है pulmonary oedema. Pulmonary oedema, pulmonary का वर्ड जहाँ पे भी यूज़ होगा दैट मीन्स लंग्स। ये एक ऐसी डिजीज़ है जिसके अंदर एक्यूमुलेशन हो जाती है एक्सेसिव फ्लूइड्स की लंग्स के अंदर। उसके अलावा ओजोन जो कि एक हाईली इरिटेटिंग गैस है वो प्रोड्यूस करती है पल्मोनरी कंजेशन। सिम्टम्स देखा जाए ओजोन एक्सपोजर के तो उसके अंदर आ जाते हैं ड्राई थ्रोट, जो हमारा गला खुश्क होता है, हेडेक, सर दर्द, डिसओरिएंटेशन, ठीक है, और एंड आल्टर्ड ब्रीदिंग पैटर्न्स, ये सारा कुछ ब्रीदिंग पैटर्न जो है वो चेंज होता है, मतलब हमारा सांस कभी फूल रहा होगा, कभी कम हो रहा होगा, ये सारा कुछ। उसके बाद इसके अफेक्ट आते हैं मटेरियल्स के ऊपर।
मटेरियल्स। हर साल देखा जाए तो एयर पोल्यूटेंट्स डैमेज करते हैं, बिलियन ऑफ रुपीस का नुकसान कर देते हैं। एयर पोल्यूटेंट्स क्या करते हैं, ब्रेक डाउन कर देते हैं एक्सटीरियर पेंट कार्स का और हाउसेस का, पेंट को ख़राब करते हैं और इसके अलावा डिसकलरेशन करवा देते हैं, कलर ख़राब कर देते हैं इरिप्लेसेबल मॉन्यूमेंट्स का। उसके अलावा हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स, जैसे बहुत सी हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स हैं उनको ख़राब करते हैं, मार्बल के स्टैचूज़ उसको ख़राब कर देते हैं। उसके अलावा हमारा जो विरसा है, हेरिटेज है और नेचुरल ब्यूटी साइट्स हैं उनको भी ये ख़राब कर देते हैं air pollutants. Effect of animals, plants की बात की जाए तो कुछ गैशियस पोल्यूटेंट्स करते एंटर हो जाते हैं लीफ के पोर्स के अंदर, छोटे छोटे सुराख होते हैं लीव्स के अंदर, उनके अंदर एंटर हो जाते हैं और डैमेज कर देते हैं क्रॉप प्लांट्स को। अगर क्रोनिक एक्सपोजर हो, बहुत ज़्यादा हाई एक्सपोजर हो लीव्स के ऊपर एयर पोल्यूटेंट्स का, तो वो डैमेज कर देते हैं। वैक्सी कोटिंग, वैक्सी कोटिंग ये लेयर्स होती हैं जो कि प्रोटेक्ट करती हैं प्लांट के, प्लांट के लीव्स को। उसके अलावा ये क्या करते हैं, अगर वैक्सी कोटिंग प्लांट के लीव्स के ऊपर से हट गई तो उसके जो प्लांट है वो डिजीज़ का शिकार हो जाएगा, जैसे पेस्ट, पेस्ट वगैरह से, फिर उसके अलावा ड्राउट, खुश्क साली से, फ्रॉस्ट, धुंध वगैरह ज़्यादा हो तभी प्लांट अफेक्ट होंगे। इस तरह का जो एक्सपोजर है उसकी वजह से क्या होता है, फोटोसिंथेसिस वो भी इंटरप्ट होती है। उसके अलावा प्लांट की ग्रोथ वो अच्छे से नहीं होगी, प्लांट जो है न्यूट्रिएंट का अपटेक सही तरह से नहीं कर पाएगा और जो लीव्स हैं वो न्यूट्रिएंट्स की कमी की वजह से, जैसे कि नाइट्रोजन और मैग्नीशियम की कमी की वजह से येलो होना शुरू हो जाएंगे, ब्राउन हो जाएंगे या फिर ड्रॉप ऑफ या फिर वो उतर ही जाएंगे पौधे से। इसके अलावा जब हायर कंसंट्रेशन देखी जाए सल्फर डाइऑक्साइड की फ्लावर बड्स के अंदर, वो उनको क्या करती है, स्टिफ कर देती है, सख्त कर देती है और एंड हार्ड, और फिर सख्त बना देती है, हार्डर एंड हार्डर होते जाते हैं और जब बहुत ज़्यादा सख्त हो जाते हैं तो वो फॉल ऑफ हो जाते हैं, गिर जाते हैं पौधे से। उसके अलावा प्रोलॉन्ग एक्सपोजर देखे जाए, काफ़ी अरसे से अगर प्लांट जो है एक्सपोज हो रहा है एयर पोल्यूटेंट से, तो उसकी वजह से क्या होगा कि जो लेवल है, लेवल है एयर पोल्यूटेंट्स का आयरन स्मेल्टर से, कोल बर्निंग से, पावर प्लांट से और इंडस्ट्री से और व्हीकल से, ये सारे डैमेज करते हैं ट्रीज़ को भी और प्लांट्स को भी, और इसकी वजह से हमारी जो ईयरली यील्ड है प्लांट्स की वो भी कम हो जाएगी इन सारे इफ़ेक्ट्स की वजह से। ये था जी हमारा आज का जो लेक्चर हमने स्टार्ट किया था कैटालिटिक कन्वर्टर से, उसके बाद हमने ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स पढ़े और उसके बाद हमने Air Pollution के अफेक्ट्स देखे बिल्डिंग्स के ऊपर, प्लांट्स के ऊपर और मटेरियल्स के ऊपर।
और हमने हेल्थ इफ़ेक्ट्स देखे। ये था जी हमारा आज का टॉपिक, यहीं पे कंप्लीट होता है। उसके बाद बात करते हैं कि जो इनऑर्गेनिक टिन है वो भी कन्वर्ट हो जाता है ऑर्गेनोटिन के अंदर। ऑर्गेनोटिन के जो कंपाउंड्स हैं वो इन्वायरमेंट को पोल्यूट करते हैं। नेक्स्ट आते हैं हमारे पास metals. Third group, third route है। पहला रूट हमने पढ़ा ऑर्गेनिक लेड का, सेकंड ऑर्गेनिक मरकरी का, थर्ड रूट है हमारे पास मेटल का, जिसकी वजह से जो ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड है वो एंटर होते हैं इन्वायरमेंट के अंदर। इसके अंदर क्या होता है कि ऑर्गेनोमेटेलिक जो कंपाउंड्स है वो इन्वायरमेंट के अंदर एंटर होते हैं, जो कि प्रोड्यूस होते हैं वाटरवेज के अंदर फ्रॉम नेचुरली अकरिंग मेटल्स। इनके अंदर आ जाती हैं मिथाइल आर्सेनिक कंपाउंड्स, जो कि प्रोड्यूस होते हैं by methylation of inorganic arsenic. Fish के अंदर या फिर जो सेडिमेंट के अंदर डेपोजिशन होती है, सेडिमेंट्स लेयरिंग का प्रोसेस। और प्रोबेबली इसके अंदर आ जाते हैं दूसरे एलिमेंट्स जैसे कि एंटीमनी और सिलीनियम। अगर हम लिस्ट बनाएं ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड्स की जो कि ट्रेस अमाउंट्स में प्रेजेंट होती हैं, बहुत ही कम अमाउंट में प्रेजेंट होंगी इन्वायरमेंट के अंदर, तो उन्होंने क्या कर दिया है, इंक्रीज़ कर दिया है ड्रामेटिकली। उनका जो नंबर है वो इंक्रीज़ हो गया from the past few years. और इसकी वजह से जो डेवलपमेंट है और जो एनालिटिकल मेथडोलॉजी है उसकी ज़रूरत पेश आई है कि हम जो क्या एनालाइज सही एनालिसिस करें इन कंपाउंड्स की या इन कंपोनेंट्स की कि ये किस हद तक डेंजरस हो सकते हैं, किस हद तक इनकी जो अमाउंट है वो रिलीज़ होनी चाहिए और जितना जो है हम कोशिश कर सकें इनको कम कर सकें।